नमस्कार, हर खबर पंजाब देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं सपना दीपक मदेशिया। बुलेटिन का आगाज करेंगे। इस वक्त खबर जालंधर से आ रही है, जहां उपचुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष तरुण चुघ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें तरुण चुघ ने सबसे पहले स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट पर बड़े सवाल उठाए हैं। तरुण चुघ ने कहा कि केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के ये कितने रुपए भेजे थे, उसका दुरुपयोग हुआ। ढाई साल में जालंधर के स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के हालात बदतर हो गए हैं और आम आदमी पार्टी ने अट्ठाईस महीने में क्या किया। दस हजार पुलिसकर्मियों का ट्रांसफर भी अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा करता है। कर्मचारियों की नियुक्ति का भी वादा किया था, झूठे वादे कर रही है पंजाब सरकार। लो एंड ऑर्डर के नाम पर उड़ रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि शहर के आम लोगों और डॉक्टरों के खिलाफ भी राजनीतिक फायदे के लिए गुंडागर्दी का इस्तेमाल किया जा रहा है। बड़े कारोबारियों को भी पैसे के लिए लगातार फोन आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक्स बनाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से पैसा भेजा गया है।
ਇੱਕ ਦਿਨ ਲਗਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਔਰ ਕੱਲ ਵੀ ਗਿਆ, ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਘੁੰਮਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਔਰ ਕੱਲ ਦਾ ਹਾਲਾਤ, ਇੱਥੇ ਸੀਵਰੇਜ ਦੇ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਹੈ, ਸੜਕਾਂ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਦ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਲੰਧਰ ਇੱਕ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਸਿਟੀ ਹੈ, ਉਸ ਜਲੰਧਰ ਨੂੰ ਸਮਾਰਟ ਸਿਟੀ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਮਾਰਟ ਸਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਕਈ ਸੌ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ।
मोहाली के एम एल ए कुलवंत सिंह ने आज city surveillance and traffic management system की स्थापना का उद्घाटन किया और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान को मोहाली निवासियों के साथ ही उनके सपने को साकार करने के लिए धन्यवाद दिया। और इसी के साथ साथ आपको बताते चले कि धन्यवाद देने के साथ साथ कई बातों का भी जिक्र किया।
ਮਤਲਬ ਵੀ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਨਾ ਜੀ ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੋਂ, ਉਹ ਅੱਜ ਅ, ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਸੀ ਵੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਕੰਟਰੋਲ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਮਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੋਣਹਾਰ ਜਿਹੜੇ ਆਫੀਸਰਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਨੇ ਸਰਦ ਸਤਿਆ ਚੌਹਾਨ ਜੀ, ਇਹ ਡੀਜੀਪੀ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਨਾਲ ਇਹ ਐਮਡੀ ਨੇ ਅਹ ਪੁਲਿਸ ਹਾਊਸਿੰਗ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਉਦਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਡੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਖੜੇ ਨੇ ਆਸ਼ਿਕਾ ਜੈਨ।
सेवानिवृत्त पी सी एस अनिता दर्शी, पूर्व अतिरिक्त आयुक्त लुधियाना ए डी सी और आयुक्त मोगा सी एम भगवंत मान की उपस्थिति में आम आदमी पार्टी में शामिल हो गई। आम आदमी पार्टी को सभी वर्गों और हर तरफ से समर्थन मिल रहा है। आम आदमी पार्टी के नेताओं का मानना है कि उनकी जीत तय है। तो देखिए, आम आदमी पार्टी लगातार जो समर्थन मिल रहा है उसे देखकर अब ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि पंजाब में आम आदमी पार्टी का जो वर्चस्व है, वर्चस्व लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और इसकी बानगी भी देखिए देखने को मिल रही है। और आपको बताते चले, लगातार अन्य पार्टियों से आम आदमी पार्टी में जो है लगातार शामिल हो रहे हैं नेता। वही अब इस बीच भी देखिए मुख्यमंत्री भगवंत मान की उपस्थिति में कई लोगों ने जो है आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए और इसी के साथ साथ मुख्यमंत्री मान ने जो है अपने पार्टी में शामिल कराया है। तो देखिए, लगातार आम आदमी पार्टी भी हर जगह ये दावे कर रही है। जिस तरह से दिल्ली के बाद से वो अन्य राज्यों में अपनी पैठ बनाई, उसकी बानगी देखिए अब पंजाब में भी देखने को मिल रही है, जहां आम आदमी पार्टी लगातार पंजाब में अपने वर्चस्व को बनाने में कामयाब होती हुई नजर आ रही है। और इसकी बानगी देखिए अब लिख मिल रहा है, क्योंकि अन्य पार्टियों से लगातार कई दिग्गज नेता कार्यकर्ता अब जो है आम आदमी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। और पंजाब में भी कुछ ऐसी ही तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर मुख्यमंत्री भगवंत सिंह के मान में तमाम लोगों ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की है। वहीं एंटी टेररिस्ट फ्रंट इंडिया के राष्ट्रीय अध्यक्ष वीरेश शांडिल्य ने अमृतपाल के चार दिन की पैरोल दिए जाने के खिलाफ पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित को ज्ञापन दिया है, जिसमें कहा गया है कि अमृतपाल एक आतंकवादी हैं, I S का एजेंट है जो कि पंजाब में फिर से खालिस्तान को बढ़ावा देना चाहता है, पंजाब की सड़कों को फिर से खून से लाल करना चाहता है और ऐसे शख्स को पैरोल नहीं दी जानी चाहिए। वीरेश शांडिल्य ने कहा कि अगर अमृतपाल को छोड़ा जाता है तो हम इसके खिलाफ हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे और दिल्ली में जाकर विरोध प्रदर्शन करेंगे।
फिर पंजाब में दहशत फैलाने का काम किया, फिर पंजाब में डर पैदा करने का काम किया और जिस तरह थाने पे अटैक किया, संविधान को चुनौती दी, देश के गृह मंत्री को ये कहना कि हम उसका हसर इंदिरा गांधी जैसा कर देंगे, तो हमने उसके लिए दो हज़ार बाईस में लड़ाई लड़ी। सबसे पहले दो हज़ार बाईस में मेरे एंटी टेररिस्ट फ्रंट इंडिया ने ये घोषणा की थी कि ये I S I का एजेंट है और गवर्नर साहब को ज्ञापन दिया था कि इसके साथ हथियारबंद जो चल रहे हैं उनकी जांच की जाए। ये आदमी ओवरनाइट विदेश से आता है, भिंडरावाले का तीर उठाता है, हथियारबंद साथ लेके चलता है, थानों पे अटैक करता है।
पंजाब के लुधियाना में अग्निवीर अजय कुमार जनवरी में राजौरी में शहीद हो गए थे और उसकी खबर मिलते ही चुनाव से पहले राहुल गांधी परिवार से मिलने आए थे। अब राहुल गांधी ने संसद में केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है।
कि अग्निवीर के परिवार को आर्थिक मदद नहीं दी गई है। वहीं राजनाथ सिंह ने दावा किया था कि परिवार को एक करोड़ रुपए दिए गए हैं और इसके बाद आर्मी की तरफ से भी परिवार को अट्ठानवे लाख सैंतीस हजार रुपए देने का दावा किया गया है। पहले परिवार अड़तालीस लाख रुपए का दावा कर रहा था और अब पचास लाख रुपए मिलने की बात कही जा रही है, जिसे लेकर अब राहुल गांधी भी कटघरे में खड़े हो गए हैं और अजय के पिता चरणजीत सिंह चन्नी भी जो है कहा कि उनके पिता शहीद का दर्जा मिलना चाहिए और अग्निवीर योजना रद्द होनी चाहिए। तो देखिए, मुआवजे को लेकर लगातार बहस छिड़ी हुई है। राहुल गांधी जो है लगातार केंद्र पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन इस बीच अब उन पर भी सवाल खड़े हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि देखिए बात शहीद की करें तो अग्निवीर की पहले से ये मानी जा रही थी कि जो है अड़तालीस लाख रुपए उन्हें मुआवजे के तौर पर दिया जाएगा, लेकिन फिर बात सामने आई कि पचास लाख रुपए के जो है मुआवजे दिए गए हैं। इस बीच लगातार जो है संसद में इस चीज को लेकर बवाल हुआ है। वही अग्निवीर, अगर हम बात कर ले अग्निवीर की तो देखिए अग्निवीर पर भी लगातार इंडिया गठबंधन की तरफ से संसद में हर रोज बवाल देखने को मिल रहा है। हमने देखा कि सोमवार को जिस तरह से राहुल गांधी ने अग्निवीर का मुद्दा उठाया तो वहीं मंगलवार को भी संसद में Akhilesh यादव ने भी इसका मुद्दा उठाया है। तो लगातार अग्निवीर का जो मुद्दा है वो उठता हुआ नजर आ रहा है। इस बीच राहुल गांधी का केंद्र सरकार पर भी अग्निवीर को लेकर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। और इस बीच आपको बताते चले कि जो शहीद अग्निवीर है उस पर भी अब संसद में लगातार सवाल किए जा रहे हैं, जिसको लेकर लगातार बवाल देखने को मिल रहा है। तो अग्निवीर का जो ये योजना जब से आया है तब से लगातार विपक्ष इस पर हमलावर है और कहीं ना कहीं अग्निवीर योजना को लेकर लगातार सरकार को कटघरे में घेरने का काम विपक्ष की तरफ से किया जा रहा है। और एक बार फिर से देखिए ये मुद्दा लगातार संसद में हर रोज गर्माता हुआ नजर आ रहा है। जब से संसद सत्र शुरू हुआ है तब से लगातार कई मुद्दों को लेकर विपक्ष की तरफ से सत्ता पक्ष को घेरने की।
ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ। ਦੂਸਰੀ ਬਾਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਵੀ ਅੜਤਾਲੀ ਭੇਜਿਆ ਦਸ ਤਰੀਕ ਨੂੰ, ਪਚਾਸ ਲੱਖ ਪਹਿਲੇ ਭੇਜਤਾ ਆਈ ਸੀ ਆਈ ਬੈਂਕ 'ਚ, ਦੋਨੋਂ ਬੈਂਕ में ਪੈਸਾ ਆ ਗਿਆ।
ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਟੋਟਲ ਆਉਂਦਾ?
ਤਕਰੀਬਨ ਉਹੀ ਆ ਗਿਆ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦਾ ਲੱਖ ਛੋੜ ਕੇ तो एक करोड़ तो इधर आ ही गया। अठानवे तो एक लाख कल आया चेक मैसेज में, एक कहने तीस बीस का तीस बीस आने वाला है कल कहते।
ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਐਕਸ ਹੈਂਡਲ ਤੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਇਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ?
चेक। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸੱਚਾਈ ਇਹ ਆ ਵੀ ਅੜਤਾਲੀ ਲੱਖ ਦਾ ਬੋਲ ਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਅੜਤਾਲੀ ਲੱਖ ਰਾਹੁਲ ਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਵੀ ਅੜਤਾਲੀ ਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ।
मनसा में बारिश के कारण सड़कों पर पानी ही पानी देखने को मिल रहा है, जिसके चलते दुकानदार काफी परेशान नजर आ रहे हैं। बारिश का पानी दुकानों के अंदर जाने के कारण दुकानदारों का सारा सामान खराब हो गया है, जिसके चलते दुकानदारों ने कहा कि सरकार की लापरवाही के कारण मनसा के सीवरेज काफी समय से बंद पड़े हुए हैं, जिसके चलते मनसा में सीवरेज का पानी ही लोगों के लिए जानलेवा साबित हो रहा है। सीवरेज के गंदे पानी के कारण मानसा शहर में बीमारियां फैल रही हैं। आपको बता दें कि मानसून की पहली बारिश होने के कारण बारिश का पानी भर गया और इस पानी के कारण डेंगू जैसी बीमारियां फैलने का भी लगातार लोगों को इस बात की डर सता रहा है।
ਬਾਰਿਸ਼ ਸੀ ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਰੌਂਦਰ ਰੂਪ ਦਿਖਾਇਆ ਹੋਇਆ ਮਾਨਸਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮਾਨਸਾ ਵਿੱਚ ਸੀਵਰੇਜ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਗੰਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਮਰਜ਼ੀ ਰੋਡ 'ਤੇ ਚੱਲ ਜਾਓ, ਇਕੱਲਾ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੀ ਪਾਣੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਹੁਤ ਹਨ। ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੀਵਰੇਜ ਆਪਣੇ ਇਸ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕੋਈ ਨਿਕਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਲੱਕ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਿਨੇਮਾ ਰੋਡ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਗੋਡਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਪਰ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਦੁਕਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਵੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦਾ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਇੰਨੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਆਸ ਹੈ ਮਾਨਸਾ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਵਿੱਚ।
और अब खबर मोहाली से है, जहां पर उपायुक्त आशीष जैन ने कहा है कि जिला सड़क सुरक्षा समिति के प्रमुख के रूप में जिला प्रशासन सड़क सुरक्षा सुनिश्चित करने और शहर की सड़कों पर दुर्घटनाओं को रोकने के लिए प्रतिबद्ध है। उपायुक्त जैन ने कहा कि city surveillance and traffic management system पहल का उद्देश्य न केवल यातायात उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाना है, बल्कि यातायात नियमों का पालन करने के लिए रोकथाम और संवेदनशीलता की भावना पैदा करना है। उन्होंने कहा कि रेड लाइट वायलेशन डिटेक्शन कैमरे, ऑटोमेटिक नंबर प्लेट रिकग्निशन कैमरे, पैन टिल्ट और जूम कैमरे लगने से शहर की ट्रैफिक पुलिस को बड़ी राहत मिलेगी।
ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਰੋਡ ਸੇਫਟੀ ਕਮੇਟੀ ਬਤੌਰ head of district road safety committee ਇਹ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵਚਨਬੱਧ ਹੈ ਕਿ ਰੋਡ ਸੇਫਟੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਸ਼ੋਰ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੈਜੂਅਲਟੀ ਜਾਂ ਇੰਜਰੀ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਦੇ ਤਹਿਤ ਔਰ ਪੀਪੀਐਚਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਨਯੋਗ ਸਾਡੇ ਏਡੀਜੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਠਾਰਾਂ ਜੰਕਸ਼ਨਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਰਐਲਵੀਡੀ, ਏਐਨਪੀਆਰ ਔਰ ਪੀਟੀਜ਼ੈਡ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਇੰਸਟਾਲ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕੈਮਰਾ ਬਤੌਰ ਇੱਕ ਇਨਵਿਜ਼ੀਬਲ ਕਾਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ।
चंडीगढ़ में लोग महंगाई से लगातार परेशान हैं। चंडीगढ़ की अपनी मंडियों में टमाटर की दरें सौ फीसदी बढ़ गई है, जो इक्कीस जून को तीस रुपए प्रति किलोमीटर से बढ़कर तीन जुलाई को साठ प्रति किलोग्राम हो गई है। खराब मौसम की स्थिति के कारण पंजाब में टमाटर का स्थानीय उत्पादन बाधित हो रहा है। वहीं चंडीगढ़ की अपनी मंडियां बंद हो जाएंगी। अब टमाटर दूसरे पड़ोसी राज्यों से निर्यात करते हैं और जिससे कीमतें और बढ़ने की उम्मीद है। इस बारे में बात करते हुए चंडीगढ़ में पंजाब मंडी बोर्ड के पर्यवेक्षक हरप्रीत सिंह ने कहा, तमाम जो है तापमान में वृद्धि और असामयिक बारिश के कारण स्थानीय रूप से उगाए गए टमाटर के उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और आमतौर पर हमारा स्थानीय उत्पादन जुलाई के अंत तक जारी रहता है, लेकिन क्षेत्र में बारिश के कारण अब यह बंद हो गया है। और लगातार जिस तरह से पंजाब की बात कर ले तो यहाँ पर भी टमाटर की महंगाई दरों ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। तो देखिए लगातार महंगाई अपने चरम पर है। और बात कर लेते हैं, देखिए चंडीगढ़ में टमाटर की दरें अब देखिए सौ फीसदी पहुंच गई है और ऐसे हालात ऐसे हो गए हैं कि अब जो है टमाटर निर्यात करने की नौबत तक आ गई है। टमाटर जो कि बारिश की वजह से भी देखिए जो टमाटर थे वो भी खराब हो गए और इस वजह से निर्यात की देखिए उत्पादन के लिए भी अब यहाँ पर कोई भी फैसिलिटीज नहीं है। इस वजह से निर्यात के अलावा और कोई जो है अलग तरीका नहीं हो सकता है। और इसी के साथ साथ देखिए इस वजह से लगातार उत्पादन कम होने की वजह से टमाटर का जो दाम है वो लगातार आसमान छू रहा है। और आपको बताते चले कि मंडियों में कई जगह तो देखिए सत्तर से अस्सी रुपए किलो जो है टमाटर मिल रहा है और देखिए कई जगह साठ फीसदी से भी ज्यादा जो है टमाटर के दाम बढ़ गए और देखिए कई कई जगह तो सौ फीसदी से ज्यादा टमाटर के दाम बढ़ गए हैं। यानी कि लगातार टमाटर की महंगाई बढ़ती जा रही है, जिसका मार चंडीगढ़ वासियों पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और इसके साथ ही आपको यह भी बताते चले कि लगातार जिस तरह से चंडीगढ़ में अलग उत्पादन कम होने की वजह से टमाटर की देखिए किल्लत दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से लगातार टमाटर के दामों में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। महंगाई की मार झेल रहे चंडीगढ़ वासियों का भी कहना है कि आखिरकार कब जो है इस महंगाई की मार से राहत मिलेगी। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि लगातार टमाटर की दरें बढ़ रही हैं और इसी के साथ साथ कई जगह साठ से सत्तर रुपए किलो टमाटर के रेट हो गए हैं और इस बीच कई जगह सौ फीसदी से ज्यादा दाम जो है बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पटियाला जिला प्रशासन ने एक अनूठी पहल करते हुए सरकारी स्कूलों की छात्राओं को एनीमिया मुक्त बनाने के लिए प्रोजेक्ट शक्ति शुरू की है। यहां सरकारी senior secondary smart school model town में डिप्टी कमिश्नर शौकत अहमद पारे ने प्रोजेक्ट शक्ति का उद्घाटन करते हुए कहा कि राजपुरा के बयालीस स्कूलों को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इस प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है। इसकी सफलता के बाद पूरे जिले के जो है सभी स्कूलों को इस प्रोजेक्ट में शामिल किया जाएगा ताकि हमारी बेटियों को एनीमिया से मुक्ति दिलाकर गंभीर बीमारियों से बचाया जा सके। वहीं डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान के निर्देशानुसार पंजाब सरकार द्वारा स्कूली विद्यार्थियों विशेषकर लड़कियों के स्वास्थ्य पर अत्यधिक ध्यान दिया जा रहा है।
ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਰਾਜਪੁਰਾ ਬਲਾਕ ਦੇ ਕੁਝ ਸਕੂਲ ਹੈਗੇ ਆ ਚਾਲੀ ਦੇ ਕਰੀਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਐਡੋਲੈਸੈਂਟ ਗਰਲਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਟੈਸਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਟੈਸਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ iron folic acid tablets plus ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਲਡ ਤੇ ਮੋਡਰੇਟ ਸੀਵੀਅਰਲੀ ਐਨੀਮਿਕ ਜਾਂ ਸੀਵੀਅਰ ਐਨੀਮਿਕ ਹੋਣਗੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਡਿਵਾਈਸ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਪਣਾ ਪਲਾਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਇਲਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ ਪੰਜਾਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਰਸੈਂਟ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਐਨੀਮੀਆ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਿਹਤਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸੁਧਾਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ
चार जुलाई उन्नीस सौ पचपन को पंजाबी राज्य मोर्चा के दौरान तत्कालीन Congress सरकार की तरफ से दरबार साहिब पर हमले की याद में शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने दरबार साहिब के बाहर एक प्रदर्शनी का आयोजन किया। बता दें, अमृतसर आवाज कौम लीडर मनजीत सिंह ने कहा कि जून उन्नीस सौ चौरासी में Congress सरकार ने सचखंड हरमिंदर साहिब और अकाल तख्त साहिब पर सैन्य हमले के बाद पंजाबी राज्य के मोर्चे को दबाने के लिए इस स्थान पर भी हमला किया था और ये हमला तीन और चार जुलाई उन्नीस सौ पचपन की मध्यरात्रि को किया गया था और इस बीच सरकार ने दरबार साहिब समूह पर बड़ी संख्या में पुलिस भेज दी थी। आगे बोलते हुए उन्होंने कहा कि सरकार लंबे समय से सिखों के साथ भेदभाव कर रही है और सरकार उन्हें रिहा करने पर कोई फैसला नहीं ले रही है। तो देखिए, लगातार जो है ये तस्वीरें दिखा रहे हैं हम आपको अमृतसर की, जहां पर चार जुलाई उन्नीस सौ पचपन को जो ये हमला हुआ था और इसी के साथ साथ अब जो है दरबार साहिब पर भी हमले हुए हैं। इसको लेकर लगातार गुहार लगाई जा रही है और इसके बाद से ये आरोप भी लगाए जा रहे हैं कि सरकार की तरफ से देखिए कोई ऐसी सहायता नहीं मिल रही है, जिसके बाद से कहीं ना कहीं वो आक्रोश और वो रोष दिखाई दे रहा है। तो ये आपको बता दें कि दरबार साहिब के बाहर प्रदर्शनी की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर प्रदर्शनी लगाई गई है और इसी के साथ साथ उन शहीदों को याद किया जा रहा है जो कि अपना बलिदान दे दिए हैं और देश के लिए अपना वर्चस्व बलिदान दिया है। तो देखिए, प्रदर्शनी की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर प्रदर्शनी की तस्वीरें जो है लेते हुए यहां पर लोग दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं उनके मन में सवाल भी है और कहीं ना कहीं ये रोष और वो गुस्सा भी नजर आ रहा है कि जो शहीद हुए हैं उनके उनके लिए देखिए कोई भी सरकार की तरफ से सहायता नहीं मिल रही है, जिसके लिए लगातार प्रदर्शनी लगाकर अपनी बातों को इस प्रदर्शनी के जरिए जाहिर करने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है। तो देखिए, दरबार साहिब की ये तस्वीरें हैं जहां पर लगातार लोग तख्तियां लेते हुए नजर आ रहे हैं और इस तख्तियों पर उन लोगों के चित्र अंकित हैं, उन शहीदों के चित्र अंकित हैं जिन्होंने देश के लिए अपने वर्चस्व को बलिदान दिया है। तो ये तस्वीरें इस बात की भी बानगी है कि किस तरह से देश में जो है बलिदान दिया गया है।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਇਹ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਨੰਗਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਔਰ ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਨੀ ਸੌ ਚੁਰਾਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਆ ਉੱਨੀ ਸੌ ਪਚਵੰਜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਅਖੌਤੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਉੱਨੀ ਸੌ ਸੰਤਾਲੀ ਚ ਮਿਲੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਮਾਹਿਜ਼ ਅੱਠ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹਕੂਮਤ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾ ਤੋਹਫਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਅਥਰੂ ਗੈਸ ਦੇ ਗੋਲੇ ਛੱਡੇ ਗਏ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਔਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ।
और अब खबर फरीदकोट से, जहां पंजाब पुलिस द्वारा नशा विरोधी अभियान के तहत उन युवाओं को नशा मुक्ति केंद्रों में भर्ती किया जा रहा है जो अपनी मर्जी से नशा छोड़ना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ नशा मुक्ति केंद्रों में अच्छी सुविधाएं न होने के चलते नौजवान भाग रहे हैं। आपको बता दें कि नशा मुक्ति केंद्र से अब तक पांच मरीज भागने से परिजनों ने आरोप लगाया है कि नशा मुक्ति केंद्र में न तो मरीज को सही इलाज मिल रहा है और न ही सरकार की ओर से मिलने वाली सुविधाएं मिल रही हैं। इस संबंध में पुलिस अधिकारियों का कहना है कि इन लड़कों को पुलिस ने अपने स्तर पर भर्ती कराया था, लेकिन वे बीती रात वहां से भाग निकले। और इसी के साथ साथ आपको यह भी बताते चले कि उन्हें ढूंढकर जल्द ही उनके परिजनों को सौंप दिया जाएगा।
ਸਰ, ਮੈਂ ਨਾ ਆਪਦਾ ਬੇਟਾ ਕੱਲ ਨੌ ਵਜੇ ਅਮ, ਆਪਣੇ ਸਿਟੀ ਆਪ ਹੀ ਐਡਮਿਟ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ। ਢਾਈ ਕੁ ਵਜੇ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਚਾਰ ਵਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਐਂਟਰੀ ਮਿਲੀ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਗਈ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬੱਚੇ ਇੱਥੋਂ ਭੱਜੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਜੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਕਰਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਪੰਜ ਵਜੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਭੱਜ ਗਏ ਨੇ।
ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ?
ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਭੱਜ ਗਏ ਤਾਂ ਭੱਜ ਗਏ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਾਣ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸਰ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਅਣਗਹਿਲੀ, ਨਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਡੀਸਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜੋ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਕੁ ਸਾਡੇ ਸਰਕਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ।
ਮੇਰਾ ਲੜਕਾ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਕੁਮਾਰ ਇੱਥੇ ਦਾਖਲ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਤੇ ਰਾਤੀ ਦੋ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਦੋਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ ਇੱਥੋਂ ਜੀ।
ਕਿਹੜੇ ਬਾਗ?
ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ੇ ਛੁਡਾਊ ਕੇਂਦਰ 'ਚ, ਤੇ ਸ਼ਾਮੀ ਐਂਟਰ ਹੋਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਾਰ ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ, ਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕਹਿ ਗਏ ਆ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਭੱਜ ਚੁੱਕੇ ਸੀਗੇ, ਬਿਨਾਂ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਦਿੱਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸੁੱਤੇ ਨਹੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਤੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਇਹ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਨਸ਼ੇ ਵੀ ਮਿਲਦੇ ਸਾਰੇ ਬਕਾਇਦਾ, ਬੀੜੀ, ਜਰਦਾ, ਚਿੱਟਾ ਤੱਕ ਸ਼ਾਇਦ ਅਵੇਲੇਬਲ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸਾਨੂੰ।
ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ?
ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਗੇ, ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾ ਸੱਤ ਵਜੇ ਦੱਸਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੰਜ ਵਜੇ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ।
ਨਹੀਂ, ਮਾਮਲਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਮਰੀਜ਼ ਸੀ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਮੋਟੀਵੇਟਡ ਘੱਟ ਸੀ ਤੇ ਦੀਵਾਰ ਟੱਪ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ।
ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਭੱਜੇ ਕੋਈ?
ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਕਦਾਈ ਕੋਈ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਪੁਲਿਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੰਦਰਾਂ ਵੀਹ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਦੂਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰੀਹੈਬਿਲਿਟੇਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ।
ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ ਹੈ?
ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਪੂਰੀ ਟਾਈਟ ਹੈ, ਦੋ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ।
ਕਿਸ ਕਿਸ ਸਾਈਡ ਥਾਣੀ ਭੱਜੇ ਜੀ?
ਇਹ ਕ- ਦੀਵਾਰ ਟੱਪ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ ਜੀ, ਬਾਥਰੂਮ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਬਸ ਖਿੜਕੀ ਵਿੱਚ ਦੀ ਨਿਕਲ ਕੇ।
ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਜੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੰਬੰਧੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜੋ ਡਰੱਗ ਐਡਿਕਟਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸੇ ਤਹਿਤ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰੱਗ ਐਡਿਕਟ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਆਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਕੇ ਦਾਖਲ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਛੱਡਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਏਡਾ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਉਹਦੀ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ, ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਹੋ ਗਏ।
ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਭੱਜੇ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ।
ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹਨਾਂ ਭੱਜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਉੱਥੋਂ ਆਪਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਹਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਨੋਵਿਗਿਆਨਿਕ ਸਥਿਤੀ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ।
और अब खबर जालंधर से आ रही है, जहां पर जालंधर में मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने व्यापारियों से मुलाकात की और न सिर्फ मुलाकात बल्कि उनके साथ बैठकर लंच भी किया है। आपको बता दें कि इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने व्यापारियों के मुद्दों और समस्याओं पर चर्चा की। वहीं मुख्यमंत्री ने कई समस्याओं का मौके पर ही समाधान किया। आपको बता दें कि बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने व्यापारियों से सहयोग मांगा है। मुख्यमंत्री मान ने व्यापारियों से कहा कि आप मोहिंदर भगत को विधायक बनाइए, मैं मंत्री बनाऊंगा। वहीं एस एस पी डॉक्टर संदीप गर्ग ने सिटी सर्विलांस एवं ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम की कार्यप्रणाली के बारे में विस्तार से जानकारी देते हुए बताया है कि ये शहर की सड़कों पर चार सौ से अधिक कैमरों के साथ अठारह स्थान को कवर करेगा। और इसी के साथ साथ आपको यह भी बता दें कि एयरपोर्ट रोड पर दो स्पीड डिटेक्टर लगाए जाएंगे। सोहाना पुलिस स्टेशन के शीर्ष तल पर स्थापित किया जा रहा केंद्रीय कमांड और नियंत्रण केंद्र मुख्य नियंत्रण कक्ष होगा, जिसमें चार प्रकार के कैमरे होंगे और जूम कैमरे और एक सौ चार बुलेट कैमरे के अलावा दो स्पीड डिटेक्टरों की फीड की निगरानी करेंगे।
ਜੋ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਰੂਲਸ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊਗਾ?
ਤੇ ਸਰ, ਕ੍ਰਾਈਮ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੀ ਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋਊਗਾ? ਕ੍ਰਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿੰਨੀ ਕੀ ਠੱਲ ਪਏਗੀ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨੂੰ?
ਇਹ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਠਾਰਾਂ ਲੋਕੇਸ਼ਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਨਾਲ ਕਵਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਕਰੀਬ ਚਾਰ ਸੌ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੇ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਹੈਗੇ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਟਾਈਪ ਦੇ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬੁਲੇਟ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨਾਰਮਲ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਪੀਟੀਜ਼ੈਡ ਕੈਮਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਨ ਟਿਲਟ ਜ਼ੂਮ ਕੈਮਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੰਟਰੋਲ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਪਰੇਟਰਸ ਨੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਕੈਮਰੇ 'ਚ ਜ਼ੂਮ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਦੋ ਸੌ ਮੀਟਰ ਤੱਕ ਉਹ ਜ਼ੂਮ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗਤੀਵਿਧੀ ਨੂੰ ਵਾਚ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀਆਈਪੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵਾਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਲੀਗਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਨੂੰ ਵਾਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ।
वहीं बठिंडा के एस एस पी ने बताया है कि विदेश में बैठकर मास्टरमाइंड बठिंडा में रह रहे अपने साथियों के साथ मिलकर एक व्यक्ति से दो करोड़ रुपए की फिरौती की मांग कर रहे थे। अभी तक ये बात सामने नहीं आई है कि ये किसी गैंग के साथी हैं। पुलिस गहराई से मामले की जांच कर रही है ताकि कई और खुलासे किए जा सकें।
ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੇ ਮੌੜ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਫਿਰੌਤੀ ਦੀ ਰੈਂਸਮ ਕਾਲ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਰ ਸੀਗਾ ਉਹ ਬਾਹਰ ਦਾ ਨੰਬਰ ਸੀਗਾ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਬਾਹਰਲੇ ਨੰਬਰਾਂ ਤੋਂ ਉਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਕਾਲਾਂ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਉਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਵੱਲੋਂ ਰੈਂਸਮ ਲਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਦੋ ਕਰੋੜ ਦੀ ਫਿਰੌਤੀ ਮੰਗੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਫਿਰ ਘਟਾ ਕੇ ਉਹ ਪੰਜਾਹ ਲੱਖ ਤੱਕ ਆ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਤਫਤੀਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਸੀਗੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਐਸਪੀ ਡੀ, ਸਾਡੇ ਡੀਐਸਪੀ ਡੀ, ਸਾਡੇ ਡੀਐਸਪੀ ਮੌੜ ਔਰ ਬਾਕੀ ਸੀਆਈਏ ਦੀ ਸਟਾਫ ਦੀ ਟੀਮਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ।
अब बात करेंगे पंजाब के आ, में पद पदस्थ एक ऐसे ए एस आई की जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया में एक विश्व चैंपियनशिप में उनका आयोजन चयन किया गया है। बता दें, सीमावर्ती क्षेत्र अजनाला के भाला गांव के चालीस वर्षीय नौजवान लाल सिंह, जो कि पंजाब पुलिस में ए एस आई के पद पर कार्यरत है, उनका ऑस्ट्रेलिया में हुआ विश्व कप चैंपियनशिप में पहुंचने पर उनके परिवार के सदस्यों और ग्रामीणों ने गर्मजोशी से स्वागत किया है। उन्होंने बताया कि नब्बे किलो वजन में उन्नीस देशों के जो है भारोत्तोलक ने भाग लिया है, जिसमें कि उन्होंने स्वर्ण पदक जीता। उन्होंने आगे कहा कि आज गांव पहुंचने पर परिवार के सदस्यों और दोस्तों ने मेरा जोरदार स्वागत किया, जिससे मैं बहुत खुश हूं। लाल सिंह ने कहा कि अब तक मैं दस बार नेशनल और ऑल इंडिया खेल चुका हूं और इसी के साथ लगभग दस पुलिस गेम्स में उन्हें मेडल मिल चुके हैं। उन्होंने युवाओं से अपील करते हुए कहा है कि सबसे पहले अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और नशे से दूर रहें।
ਗੇਮ ਮੇਰੀ ਹੈਗੀ ਜੀ ਵੇਟ ਲਿਫਟਿੰਗ ਜੀ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕੰਟਰੀਆਂ ਖੇਡਣ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕੀਤਾ।
ਹੂੰ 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 ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਲੋਕ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ?
ਉੱਨੀ ਕੰਟਰੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜੀ।
ਅੱਛਾ ਜੀ।
ਹਾਂਜੀ।
ਕਿੰਨੇ ਵੇਟ 'ਚ ਖੇਡੇ ਤੁਸੀਂ?
ਮੈਂ ਨੱਬੇ ਕਿਲੋ weight ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ।
ਓਕੇ। ਅੱਜ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ, ਸੱਜਣਾ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੇ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ, ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ?
ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜੋ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇੱਦਾਂ ਜੋ ਮੇਰਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਹੂੰ
ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਆ ਇਹ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਿ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਸਾਡਾ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਵਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਜਿੰਮ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ।
ਹੂੰ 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 ਹੂੰ
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਗੋਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਚਾਲੂ ਕੀਤੀ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਆ ਵੱਡੇ ਵੀਰ 'ਤੇ।
ਹੂੰ ਹੂੰ
ਭਾਜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤਿਆ ਆ, ਹਨਾ, ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ।
ਹੂੰ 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 ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਭਰਵਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।
ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਸਾਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੇ, ਸੱਜਣਾਂ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਇਆ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ।
ਹੂੰ ਹੂੰ।
और इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। नमस्कार।